आज मेरे साथ में एक वीडियो चल रहा है राइट साइड में स्क्रीन पे, आप देखिए इस वीडियो को। इस वीडियो में एक लैब्राडोर बच्चा है जो घिसट के चल रहा है, जो चलने की कोशिश कर रहा है, बहुत जोर लगा रहा है चलने के लिए, लेकिन वो अपनी पिछली टांगों को उठा नहीं पा रहा। इसकी ये कंडीशन पिछले कुछ महीनों से है, ऑलमोस्ट थ्री फोर मंथ से ये ऐसी ही कंडीशन में और कॉन्टीन्यूटी में इसका ऐसा ही चल रहा है। और ये स्टार्टिंग से ऐसा नहीं था, ये बिल्कुल फिट था, नॉर्मल था, आहिस्ता आहिस्ता जो कंडीशन है बॉडी की वो ख़राब होती हुई और इस कंडीशन में पहुंच गई। घर वाले भी ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, हज़ारों रुपया महीने का इस पे इलाज पे खर्च रहे हैं, लेकिन बहुत डिसहार्टेड है। आप देखिए घर वालों ने क्या किया है, उन्होंने फर्श पे गत्ता डाल दिया है ताकि जब ये चले तो इसको फर्श की रगड़ ना लगे, फ्लोर की रगड़ ना लगे, इसको जख्म ना हो, क्योंकि इसके जख्म भी होना शुरू हो गए थे, इसकी बॉडी के उस पार्ट के बाल झड़ना शुरू हो गए थे जो बार बार नीचे रब हो रहा था। एक चीज। दूसरा, नेक्स्ट वीडियो दिखा रहा हूं। इस वीडियो में वही बच्चा है, लेकिन आप उसके चेहरे पे देखिए, जो पहले वाले क्लिप में आ रहा था बड़ा स्ट्रेसफुल सा था, इस वीडियो में उसका एक्साइटमेंट लेवल, उसका एनर्जी लेवल बहुत अच्छा दिख रहा है। उसके चेहरे पे एक स्माइल जैसी दिखाई दे रही है, जो क्लियर कट साइन है कि हाँ, ही इज फीलिंग बेटर। और आप देख सकते हैं कि वो पहले के कंपैरेटिवली खुद को उठा के चल रहा है, थोड़ा थोड़ा उठा के चल रहा है। दैट मीन्स पहले वो जो अपना शुशु और पॉटी बेड पे एक ही जगह बैठे बैठे कर दे रहा था, जिसकी वजह से उसकी बॉडी गीली हो जा रही थी, लेकिन अब वो वैसी कंडीशन नहीं है। ये उसके लिए भी प्लस पॉइंट है और उसके फैमिली मेंबर्स के लिए, उसके ऑनर के लिए भी प्लस पॉइंट है। और ये जो वीडियो है कोई बहुत लंबा गैप नहीं है इसका, सिर्फ एक महीने के गैप में ये वीडियो है। नेक्स्ट मैं एक और वीडियो दिखा रहा हूं। इस वीडियो में आप देखिए एक लैब है जिसकी पिछली टांगें बिल्कुल वाइड जा रही हैं, जब वो चल रहा है झटके खा के चल रहा है, बिल्कुल डगमगाता हुआ चल रहा है, उससे अपना बॉडी वेट भी झेला नहीं जा रहा। लेकिन 25 से 30 दिन के बाद का एक और वीडियो दिखा रहा हूं आपको, जिसमें वही लैब है और वो पहले से कंपैरेटिवली 70% बेटर हो गया। आप सोच रहे होगे कि बादल भैया ऐसा क्या हो गया, कौन सा मिरेकल हो गया जो तीन तीन चार चार पांच पांच महीने से ये डॉग ट्रीटमेंट करवा रहे थे, इसके ऑनर इसका अपने पेट का ट्रीटमेंट करवा रहे थे, पर वो ठीक नहीं हो रहा था। मेरे पास में पता नहीं कितने सैकड़ों हजारों ऐसे केसेस हैं जो ठीक भी हो गए और बहुत सारे ऐसे हैं जो अभी भी कॉन्टिन्यूटी में जिनकी ट्रीटमेंट चल रही है। उन दोस्तों ने मुझे, जिनके डॉग ठीक हो गए, उन दोस्तों ने मुझे बोला कि बादल सर, ये जो आप जो आप कर रहे हैं सोशल कॉज, आप हमारी हेल्प कर रहे हैं, लेकिन सब लोग आपको कांटेक्ट नहीं कर सकते, सब लोग आपसे बात नहीं कर सकते, तो आप ये जो प्रोडक्ट आप हमें दे रहे हो या बाकियों के साथ भी डिस्क्लोज करो, शेयर करो, सो दैट जो आपसे नहीं भी बात कर सके, अगर उसके पास में डॉग है और उसके डॉग की भी हालत खराब है तो वो ये प्रोडक्ट को यूज करके अपने डॉग की लाइफ को बेहतर कर सके।
आ, उन दोस्तों का नाम मैं अभी बता रहा हूँ, कुछ थ्री फोर नेम रैंडमली ले लेता हूँ। सॉरी जिन दोस्तों का नाम नहीं ले पाऊंगा because बहुत लंबी लिस्ट है। अगर मैं वीडियो क्लिप्स दिखाता रहूंगा कि ये भी ट्रीटमेंट से ठीक हो गया, वो भी ठीक हो गया, तो शाम हो जाएगी और रात हो जाएगी, लेकिन वो क्लिप्स खत्म नहीं होंगे। I am really thankful to Seema Pathania ji जिनका जर्मन शेफर्ड डॉग था, बहुत बेहतर है। मिस्टर अय्यर जी, उनका रॉटवीलर डॉग था, वो भी ठीक हो गया। गोल्डन रिट्रीवर जिनका था मिस्टर कैलकाटा से जो है मिस्टर घोष, वो भी बहुत बेहतर कंडीशन में। थैंक यू सो मच आप सबके लिए, और सॉरी जिनका नाम नहीं ले पाया। मैं बोन फायर की बात कर रहा हूं, उनके डॉग्स के लिए हमने बोन फायर रिकमेंड किया था। सबसे पहले तो ये मेडिसिन नहीं है, ये फीड सप्लीमेंट है, और ये सबसे प्लस पॉइंट इसका ये है कि ये किसी भी एज के बच्चे को दे सकते हो। अगर दो ढाई साल, दो ढाई महीने का बच्चा है वो भी ले सकता है, दो ढाई साल का डॉग है वो भी ले सकता है। अगर आपका डॉग सीनियर है, सीनियर डॉग है तो आप उसको भी दे सकते हैं, मीन सेवन एट टेन ईयर्स तक के डॉग को भी आप दे सकते हैं। और जो डोजेज है, डोजेज ब्रीड के अकॉर्डिंगली है, उसके बॉडी वेट के अकॉर्डिंगली है। ये सिर्फ और सिर्फ रिकवरी के लिए नहीं है, ये डॉग को मेंटेन करने के लिए भी है। जैसे हम अपने डॉग को कैल्शियम देते हैं ताकि उसकी बोन स्ट्रांग हो, जैसे हम लिवर देते हैं कि लिवर स्ट्रांग हो, उसी तरह से ये ग्लूकोजामाइन कॉम्बिनेशन है। इसके यूजेज क्या है, ये कहाँ कहाँ पे यूज हो सकता है। वैसे तो ये फीड सप्लीमेंट है, जॉइंट्स के लिए स्पेशली बोन्स के लिए बहुत अच्छा है। इसमें अगर मैं इसमें जो लिखा हुआ है उसको पढ़ूं तो indications and usage, prevention and curative, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये बचाव के लिए भी है और ये रिकवरी के लिए भी है। मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पेन किलर यूज़ करते हैं जब इंजरी हो जाती है, चोट है या लिम्प कर रहा है डॉग। हम लोग अगर पेन किलर यूज़ करते हैं तो उसका कहीं ना कहीं उसकी किडनी पे भी इल इफेक्ट आता है, उसके लिवर पे भी इल इफेक्ट आता है, उसको एसिड बनना शुरू हो जाता है और ऑब्वियस सी बात है डॉग के लिए वो अच्छी चीज़ नहीं है। सो, ये जो है आप Hip Dysplasia में यूज़ कर सकते हैं। Hip Dysplasia वो जेनेटिक भी हो सकता है और बहुत बारी होता है हमें बोल दिया जाता है कि ये Hip Dysplasia है, जबकि वो एक इंजरी की वजह से होता है। टांगें कमज़ोर हो जाती है, पिछले वाली टांगें अंदर को बेंड होना शुरू हो जाती है, पिछली टांगों की जो कूनी है वो अंदर को मोड़ना शुरू हो जाती है, या अगली वाली टांगें फैलना शुरू हो जाती हैं, बाहर को वाइड हो जाती हैं, पॉज लूज हो जाते हैं, ये तब भी बहुत इफेक्टिव है, right. Leg deformities, leg deformities means जब अगेन ये चीज़ को मैंने कवर किया, जैसे एक इंजरी की वजह से हो सकता है, वो नेचुरली वीकनेस की वजह से हो सकता है, गलत एक्सरसाइज की, ओवर एक्सरसाइज की वजह से होता है। और कई बार होता है डॉग खेलते खेलते स्लिप होके गिर गया, सीढ़ियों से उतर रहा है, सीढ़ियों से स्लिप होके गिर गया, गीली सीढ़ियाँ थी, या कई बार एक्साइटमेंट में, तो कई बार होता है उसकी स्पाइन पे भी इंजरी आ जाती है। तो ये स्पाइन को अभी जो नेक्स्ट में पढ़ने लगा था, स्पाइन की अगर इंजरी है उसमें भी हेल्पफुल है।
और वीक लिगामेंट्स में, टेंडर रिपेयर में, अर्थराइटिस में भी, जो जिन डॉग को अर्थराइटिस है उसमें भी हेल्पफुल है, दर्द भी कम करेगा और ये रिकवरी भी करेगा। ये जो चीज़ है ये पेन को भी कवर करेगी, पेन की पेन से निकलने में डॉग को हेल्प करेगी, उसकी प्रॉपर नॉर्मल उसको फिर से अपनी बैक टू फॉर्म आने में हेल्प करेगी, उसकी लाइफ एड ऑन करेगी। मींस जो डॉग खाना खा रहा और पड़ा हुआ बेचारा चल फिर नहीं पा रहा, उसके ऑर्गन्स जो है आहिस्ता आहिस्ता वो भी खराब होना शुरू हो जाएंगे। उसके अगर आप ब्लड टेस्ट कराओगे एक फिट डॉग के और एक ऐसा डॉग जो बेड रिडन है, तो बहुत ज़्यादा जो रिपोर्ट्स हैं वो गलत आएंगी और उसका रीज़न ये होगा उसकी बॉडी की एक्टिविटी नहीं है, उसका हार्ट प्रॉपर काम नहीं कर रहा, उसका लिवर फंक्शनिंग नहीं है, ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन ये जो बोन फायर है ये आपके डॉग में एक बढ़िया सा स्पार्क ला देगा, एक चीज़। दूसरा, बहुत सारे प्रोडक्ट मार्केट में ऑलमोस्ट सेम कॉम्बिनेशन के मिलते हैं, लेकिन हर एक प्रोडक्ट का रिजल्ट अलग अलग है, अलग अलग वेरी करता है रिजल्ट। उसका रीज़न क्या है? रीज़न रहता है सोर्स ऑफ प्रोडक्ट क्या है। अब जैसे चाय है, हमने तीस रुपए किलो वाले दूध की चाय पी तो वो अलग क्वालिटी की बनेगी, अगर सत्तर वाले की पी तो वो क्वालिटी अलग होगी। ऐसे ही बाकी सब चीज़ों में भी, मोबाइल में भी फीचर उसी हिसाब से होते हैं। तो जो प्रोडक्ट है अगर उसमें हमने ग्लूकोजामाइन लिया है, लेकिन ग्लूकोजामाइन का सोर्स क्या था और वो किस कंडीशन में लिया, उसका एक्सट्रैक्ट कहाँ से लिया, वो चीज़ें बहुत मैटर करती है। इसके अलावा मैटर करता है जब उसे पैक किया तो उसका जो क्वालिटी कंट्रोल कितना अच्छे से देखा गया, उसको कितनी हीट पे पैक किया गया, और वो सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। जो रिजल्ट है, रिजल्ट इसी चीज़ पे डिपेंड करेगा। और बाई चांस मुझे ये जो प्रोडक्ट मिला था इससे मैं बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ, तभी मैं इस प्रोडक्ट को आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि जो इसका क्वालिटी कंट्रोल है वो बहुत अच्छा है। इस प्रोडक्ट को मैंने पहले अपने डॉग्स पे ट्राई किया था, उन पे एक्सपेरिमेंट करके देखा कि क्या ये रिजल्ट देता है, मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा। उसके बाद मैं ये प्रोडक्ट मैंने अपने नियर एंड डियर वालों को दिया, बहुत सारे दोस्तों को स्टार्टिंग में एज सैंपल भी दे के देखा, ताकि मुझे इसकी जो एक्चुअल में जो इसकी रिपोर्ट्स हैं वो मुझे मिल सके, जो डेफिनेटली मेरे बिल्कुल नियर डियर थे, जिनको मैं क्रॉस चेक कर सकता था। और I am really happy from last five six months मैं इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा हूँ and it works like miracle. बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। I recommend it और if you trust me आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं, because मैं जब कोई प्रोडक्ट आपको सजेस्ट करूंगा यूज़ करने के लिए तो उसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मेरा उसमें कॉन्फिडेंस होना चाहिए, क्योंकि जब मैं सजेस्ट करता हूँ तो आप लोग उस प्रोडक्ट को ट्राई ज़रूर करते हैं। एक और चीज़, कई बार होता है डॉग के चोट लग जाती है, इंजरी हो जाती है, फ्रैक्चर हो गया, हड्डी टूट गई, उस रॉड डालनी पड़ गई, प्लेट डालनी पड़ी, तो भी ये जो प्रोडक्ट है ये उसमें भी बहुत इफेक्टिव है। जब जॉइंट कभी प्रेस हो जाता है उसमें भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। ज़रूरी नहीं सिर्फ हड्डी की चोट, लिगामेंट जो है वो हड्डी से अलग है, लिगामेंट होता है जो दो हड्डियों को जॉइंट करता है, जॉइन करता है आपस में, तो ये उसकी रिकवरी में भी बहुत हेल्पफुल है। It is a blessed product. So आई होप ये जो वीडियो बना है ये आपको पसंद आया होगा आ, और मेरी तरफ से बहुत सारी ब्लेसिंग आपको और आपके डॉग्स के लिए। अगर आपको लगता है आपका डॉग बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया कंडीशन में चल रहा है, तो आप उसे मेंटेन करने के लिए भी इसे दे सकते हैं थोड़ी सी dose. Me and my team, मैं और मेरी टीम आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी है। कितनी डोजेज चाहिए आपके डॉग के लिए, हम आपको कस्टमाइज हेल्प कर सकते हैं उस चीज़ के लिए। मैं चाहता हूँ आपके घर में आपका जो डॉग है या जो आप हैं, आप सब खुश हो, ब्लेस्ड हो। अगर आपको लगता है आपका किसी और दोस्त है के पास में डॉग है, आपका कोई और दोस्त है जिसके पास में डॉग है और वो बोन्स की या जॉइंट्स की प्रॉब्लम से गुजर रहा है, तो डेफिनेटली आप ये प्रोडक्ट उसको सजेस्ट ज़रूर कीजिए। मेरा वीडियो उनकी तक ज़रूर पहुंचाइए, मैं आपका आभारी रहूँगा। वो अपने लिए नहीं कह रहा हूँ, लेकिन उस डॉग के लिए जो डॉग की लाइफ आप बदल सकते हैं। सो, आप आज ही ऑर्डर कीजिए, इसका लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, और डिस्काउंटेड रेट पे आपको मिल रहा है, और प्रोडक्ट ऑथेंटिक गारंटेड होने की मेरी तरफ से गारंटी है कि ये ओरिजिनल प्रोडक्ट है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much. Sign दिया करेंगे मुझ पे, आप पे, सारी दुनिया के फर बेबीज पे, सारी दुनिया पे। Thank you so much, love you all, God bless you, bye bye.
Dog your friends forever.